Guys, हम भगवान को धन्यवाद देते हुए इस प्रकार के सेंटेंसेस को कभी ना कभी बोलते हैं, जहाँ पर हम कहते हैं कि ऊपर वाले की कृपा से हम सही सलामत घर पहुँच गए, ऊपर वाले की कृपा से वो अभी भी जिंदा है, ये ऊपर वाले की कृपा है। मैं आपको बता दूं, ऊपर वाले की कृपा या फिर भगवान की कृपा या फिर ईश्वर की कृपा, इसे इंग्लिश में बोलते हैं by the grace of God, by the grace of God. चलिए इसका कंप्लीट स्ट्रक्चर जानते हैं। पहले आपको लिखना पड़ेगा by the grace of God, इसके बाद एक छोटा सा कॉमा लगाना है, इसके बाद कंप्लीट सेंटेंस। आप चाहे तो सेंटेंस को पहले लिख के by the grace of God को भी बाद में लिख सकते हैं। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स ले लेते हैं ताकि आपको और अच्छे से समझ में आए। भगवान की कृपा से मुझे नौकरी मिल गई। By the grace of God I got a job. By the grace of God I got a job. भगवान की कृपा से वो बच गया। By the grace of God he survived. By the grace of God he survived. ऊपर वाले की कृपा से वो अभी भी जिंदा है। By the grace of God he is still alive. By the grace of God he is still alive. ये भगवान की कृपा थी कि हम मिले। It was the grace of God we met. It was the grace of God we met. ऊपर वाले की कृपा से मैं घर खरीद लिया। By the grace of God I bought a house. By the grace of God I bought a house. ऊपर वाले की कृपा से या फिर भगवान की कृपा से हम सही सलामत घर पहुंच गए। By the grace of God we safely reach the house. By the grace of God we safely reach the house. ऊपर वाले की कृपा से आज मेरे पास सब कुछ है। By the grace of God I have everything today. By the grace of God I have everything today. और you can say I have everything today by the grace of God. I have everything today by the grace of God.